Hello everyone, welcome to this channel zoologynotes. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे apoptosis के बारे में। ये टॉपिक ज़्यादातर एग्जाम में शॉर्ट नोट में आता है, लेकिन कभी-कभार ये क्वेश्चन apoptosis जो है वो लॉन्ग में भी पूछा जाता है, लेकिन apoptosis में उतना सुटेबल डायग्राम नहीं है। तो अगर ये शॉर्ट नोट में आए तभी apoptosis लिखिए, लेकिन लॉन्ग में इसको लिखने के लिए मैं तो बोलूँगी कि लॉन्ग में उसी क्वेश्चन को लिखिएगा जिसमें फिगर ज़्यादा हो। फिगर ज़्यादा बनाने से लॉन्ग क्वेश्चन में मार्क्स बहुत अच्छा मिलता है। तो चलिए जानते हैं apoptosis क्या होता है। First introduction. The term apoptosis is derived from the Greek word meaning dropping और फॉलिंग ऑफ। जो apoptosis जो वर्ड है वो ग्रीक वर्ड से लिया गया है। ग्रीक वर्ड का मतलब होता है जो ग्रीस देश है ना, वहाँ के लोग ज़्यादातर ग्रीक भाषा बोलते थे, वही मतलब apoptosis वर्ड ग्रीक वर्ड से ही लिया गया है, जिसका मतलब होता है गिरना या फिर टूट जाना। It was first introduced by Kerr, Wyllie and Currie. इसको पहली बार केर, वाइली और करी द्वारा डिस्क्राइब किया गया था। मतलब apoptosis को बहुत सारे साइंटिस्ट ने बताया था, लेकिन पहली बार केर, वाइली और करी ने इसका इंट्रोड्यूस किया था इस apoptosis के बारे में। It is program cell death. ये एक तरह का प्रोग्राम सेल डेथ होता है। जो सेल डेथ जो होता है वो दो तरह का होता है, एक प्रोग्राम सेल डेथ जिसको apoptosis कहा जाता है, और दूसरा सेल का अनकंट्रोल मतलब अनकंट्रोल डेथ हो जाना, उसको नेक्रोसिस कहलाता है। प्रोग्राम सेल डेथ एक ऐसा प्रोसेस होता है जिससे सेल खुद ही सुसाइड कर लेता है, लेकिन नेक्रोसिस जो होता है वो एक ऐसा सेल डेथ होता है जो बाहर के फैक्टर से अफेक्ट हो के वो सेल डेथ करता है। जैसे किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो गया उसमें वो सेल डेथ हो जाता है, लेकिन प्रोग्राम सेल डेथ जो apoptosis होता है वो अंदर ही मतलब वो खुद ही सुसाइड कर लेता है वो cell. In the development of an organism, group of cell is restricted area die. Example, cell in the tail of tadpole, human RBC, etc. क्या होता है कि जब एक ऑर्गेनिज्म का जब डेवलपमेंट होता है तब सेल का ग्रुप में जो रेस्ट्रिक्टेड एरिया होता है ना वो मर जाता है और टूट के गिर जाता है। जैसे कि टेडपोल के टेल में, जैसे फ्रॉग का टेडपोल होता है ना, तो टेडपोल के टेल में जो सेल्स होते हैं वो टूट जाते हैं। फिर ह्यूमन आरबीसी, आपको पता है कि ह्यूमन आरबीसी का लाइफ साइकिल 120 डेज का होता है, फिर वो नया फॉर्मेशन करता है, तो उसका सेल क्या होता है खुद ही वो डेड करता है। तो इसका कॉमन एग्जाम्पल हो गया cells in the tail of tadpole और human RBC. It occur both in the embryo and adult. ये जो apoptosis है ये एम्ब्रायो स्टेज में भी होता है और एडल्ट स्टेज में भी होता है। यहाँ पे एक फिगर आप बना सकते हैं, मैं वो फिगर दिखा देती हूँ। ये फिगर आपको वहाँ पे बनाना होगा, इंट्रोडक्शन लिख दीजिएगा, उसके बाद ये फिगर बना दीजिएगा कि cell death in a limb of a amphibian.
Pathways of apoptosis. The process of apoptosis undergoes two pathway. जो पाथवे का मतलब होता है एक तरह का ट्रैक या फिर बोल सकते हैं मार्ग, किस तरीके से apoptosis गुजरता है या फिर होता है। तो वही जो apoptosis का जो प्रोसेस होता है वो दो तरह का पाथवे से गुजरता है। पहला एक्सट्रिंसिक पाथवे, दूसरा intrinsic pathway. First extrinsic pathway क्या होता है? This pathway triggers apoptosis in response to external stimuli like ligand binding at death receptor on the cell surface. जो एक्सट्रिंसिक पाथवे जो होता है ये पाथवे बाहरी स्टिमुली के होता है ना, बाहर के स्टिमुली के में apoptosis को ट्रिगर करता है। और जैसे कि सेल के सरफेस पर डेट के रिसेप्टर पर लीजन बाइंडिंग है ना। और दूसरा हो गया these receptor are members of the tumour necrosis factor gene family. ये रिसेप्टर जो होता है ये ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर जिसमें क्या होगा, जीन फैमिली का मेंबर होता है ये। The receptor binding initiate caspase, क्या कहते हैं, कैस्पेस एक्टिवेशन। फिर बाद में रिसेप्टर बाइंडिंग कैस्पेस एक्टिवेशन को इनिशिएट करता है या फिर बोल सकते हैं कि स्टार्ट करता है रिसेप्टर बाइंडिंग कैस्पेस एक्टिवेशन को। Second pathway, intrinsic pathway. This pathway triggers apoptosis in response to internal stimuli such as biochemical stress, DNA damage and lack of growth factor. ये जो पाथवे ये पाथवे क्या होता है, बायोकेमिकल स्ट्रेस, फिर या फिर बोल सकते हैं डीएनए डैमेज, ग्रोथ फैक्टर की कमी जैसे, मतलब ना ये अगर होता ना कि बायोकेमिकल स्ट्रेस होगा या फिर डीएनए डैमेज होगा या फिर ग्रोथ फैक्टर में कमी होगा तो इंटरनल स्टिमुली के जरिए apoptosis क्या होता है वो ट्रिगर करता है। The pathway is modulated by two groups of molecule, BAX and BCL2। क्या होता है कि ये पाथवे मॉलिक्यूल का दो ग्रुप जैसे कि बैक्स और BCL2 द्वारा मॉड्यूलेटेड होता है या फिर बोल सकते हैं कि ये संशोधित होता है। कभी कभार ये आपका एमसीक्यू में पूछ सकता है कि इंट्रिंसिक पाथवे में जो दो ग्रुप होता है मॉलिक्यूल का उसको क्या कहा जाता है, तो उसको बी ए बैक्स और BCL2 कहा जाता है। This group of molecules determine whether a cell will survive or undergoes apoptosis in response to the stimuli. ये जो मॉलिक मतलब होता है ना, ये एक तरह का क्या बोल सकते हैं कि ये डिसाइड करता है कि मॉलिक्यूल, मतलब ये जितना भी मॉलिक्यूल जो दो ग्रुप का मॉलिक्यूल्स होता है ना, वो डिसाइड करता है कि ये ग्रुप किसमें स्टिमुली के जवाब में एक सेल को जिंदा रखेगा या फिर apoptosis से गुजरेगा। मतलब ये मॉलिक्यूल जो दो तरह का मॉलिक्यूल होता है वही डिसाइड करता है कि apoptosis होगा या फिर सेल जिंदा रहेगा। Significance of apoptosis. Apoptosis is significant for the following reason.
यहाँ पे नंबरिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया, सॉरी फॉर दैट। पहला ये होगा, it help to maintain homeostasis in multicellular organism. Apoptosis जो होता है वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में होम्योस्टेसिस को क्या करता है, स्टेबल रखता है। मतलब क्या होता है, जितने भी मल्टी सेलुलर का मतलब होता है एक से, मतलब ऐसा एनिमल जो एक से ज़्यादा सेल्स का बना होता है उसको मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कहा जाता है। जैसे कि हम लोग है ना, उसमें क्या करता है, होम्योस्टेसिस को मेंटेन करता है, एसिड बेस बैलेंस को, वाटर बैलेंस को पूरा मेंटेन करके रखता है apoptosis. Proper size of body is maintain by apoptosis. जो apoptosis क्या करता है, बॉडी का एक सही, क्या बोलते हैं, सही तरह से मेंटेन, सही तरह का साइज देता है। Apoptosis maintain the constancy of cell number in an organism. Apoptosis एक ऑर्गेनिज्म में सेल्स नंबर को मेंटेन करके रखता है कि हाँ, एक होता नहीं कि अगर सेल की जनसंख्या बढ़ जाए तो क्या होता है, apoptosis के जरिए वो मेंटेन हो जाता है कि हाँ इतना ही बॉडी में सेल्स होने चाहिए, है ना। तो apoptosis उसको कंट्रोल भी करता है। The dangerous T lymphocyte are eliminated by apoptosis. जो टी लिम्फोसाइट जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होते हैं, वो क्या होता है कि apoptosis द्वारा वो एलिमिनेटेड या फिर उसको हटा दिया जाता है। आप वहाँ पे इंटरेस्टिंग जो पाथवे था वहाँ पे आप और एक फिगर बना सकते हैं, जैसे कि ये development of hind limb in a chick, ये फिगर भी आप बना सकते हैं।